वोगे दर नमस्ते हाद आप साथिया काल मैं हूँ सिय संकर्प कांस्टिया स्वागत है आपका इस नए सेशन में on strategic cost and performance management और आज अपन स्टार्ट करने वाले एक चाप्टर चाप्टर नमबर 12 transfer pricing क्या आप कुछ नया सीखने के लिए तेयार है then let's get started आप लोग में भी यही होश और जोश है always try to be very enthusiastic in life बहुत सारे मुमेंट्स ऐसे लाइफ में आएंगे जहां पर you are going to fall dull तो इन जनरल जब अपने को पता है यार ऐसे टाइम आने वाल है तो जितना डाइम बच रहा है उसमें तो यार enthusiastic रहे है क्या बोलता है and pass on that positive vibes pass on that enthusiasm to everybody around you and life will be oh so beautiful ऐसा नहीं है कि किसी के life में tension ही नहीं सबकी life में equal tension है आपको मिरको देखे लगेगा औरे सर के बास तो बहुत पैसा है सर के बास यह है वो है सर को के tension नहीं है सब के अपने अपने share of tensions है बट उसी में यार when you can smile and keep those things at bay that is where you know life will be beautiful सो मेरा तो यहीं फंड है कि हसते रहो मुश्कुराते रहो things will fall in place सो चलो भई philosophy के sessions के साथ आगे वढ़ते हैं STPM के transfer pricing session के उपर ठीक है कमान यार जोज चाहिए smile चाहिए always मतलब खाली lecture के टाइम पर नहीं इन जनरल whenever you meet someone whenever you are there with someone show your full enthusiasm किसी ने कुछ अच्छा किया है आपके लिए ensure that आप उसको appreciate करें वैसे भी लाइफ में appreciate करने वाले लोग बहुत काम होते हैं तो अगर आपने एक छोटा सा appreciation भी दे दिया timely it helps a lot को मुझे भी appreciate करता है आहां मतलब दिन मेरा एकदम यह अच्छा चले जाता है कहीं पर भी अगर कभी students का message आजाता है sir enjoying the lectures a lot अच्छा लग रहा है lecture सुनके या फिर कभी और से कभी किसी कभी parents से किसी से भी कुछ भी appreciation मिल जाए मैं तो बोल रहा हूं ना सात्वे आसन में चड़ जाता हूं same can be the case with other person also so कभी आपको भी ए मौका मिले then in that case don't leave that opportunity to appreciate to give a positive thing to somebody बोलते ना लोग खीचने के लिए नीचे उतारने के लिए negative करने के लिए तो लोग है ही क्यों ना अपन इस चीज को यूस करें आपका अगर वाइब पॉजिटिव रहेगा ना in any situation whatsoever it will definitely pass on to others and make a big big difference ठीक है ग्रंपी या वो देना मूफ फुला के तो कोई भी रह सकता है बट चीजों को साइड पर रखके एक सकार अतमक सोच रखके positive दृष्टी कोन रखके if you can move on in life nothing beats that because जो होना है वो तो होना ही है positively accept करके आगे बढ़ते है ना यार transfer pricing पर आगे बढ़ते हैं अभी सर हो गया हो आपका बाबा की जय हो ऐसा बोल दो मेरे को चलो अब चलते हैं transfer pricing के उपर और यह जो चहरे की smile है यह जो आखो का नूर है that is for this chapter because this is one of my favorite chapters बहुत अच्छा chapter है यह exam में definitely तुम लोग समझ के ले लो कि exam में case study आने वाला इसका है लिखे ले लो मेरे से कहके लूँगा तो let's do it in the best manner possible ठीक है और एक चीज कोई चीज कर रहे हो ना तो उसको पुरी शिद्दत से करना 100% 200% उसमें घुसके करना जब आप movie देख रहे हो तो फिर आप पढ़ाई के बारे में नहीं सोचते तो जब आप पढ़ाई कर रहे हो तो फिर movie या इदर उदर की बारों में क्यों सोचते हो गलत बात गलत बात तो वें यूर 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 ट्राइट टू किट लेक्टर चल उतना हो कि समझ में आ गया एंड लेविल पे रहे उतना टाइम मेरे को तुम लोग का पूरा चाहिए और मैं ट्राइब भी करवा रहा हूं कि क्लास में इस सब कुछ करवा दू सो यू डूंट आप टू रिफर एनिटिंग एल्स आफ्टर मैं लेक्टर या इस एक्सेंट तक अपन लोग कर रहे हैं बीट थेरी बीट फ्रैक्टिकल बीट यूर एंसी क्यूस एवरीटिंग यार कवरें तो जितना टाइम हो मेरे बनके ठीक है आजो चलो इसी बात पर स्टार्ट करते हैं य जोबी इंट्रोड़क्शं ट्यू स्ट्रैफिजिक कॉस्स मैं अपको बता जाएगा की कासे बिजस्नेस में स्ट्रैबी कोस्ट और स्ट्रैटिजिक मैंपने को अप्लाए करके बिजस्नेस के मीड मुच बे shifting को बेटर बनाना है उसτοलीजिक म्यall torch engler को बेटर बनाना है we'll always have a business connect and this chapter also starts with that business connect itself yes so मैं आपको सबसे पहले एक basic question पुछता हूं जहां पे भी आप बैटे हो में को answer देना I will get the vibe that I want and the question is boss अगर आप business कर रहे हो तो क्यों कर रहे हो एक तो answer मुझे पता है who can say that to solve a greater purpose like say I am also into a business I am also earning a good amount of profit my intention was to provide good level of coaching specially at Chartered Accountancy level conceptual level of coaching and connect करना था मुझे practical world से students को that's the reason I came into this whole thing but उसके अलाव चलो यह तो एक ऐसा मैंने बोला philosophical बात हुआ उसके अलावा सबका end intention business का क्या होता है correct अपना सपना money money are we clear everybody obviously sir so business करना है तो सबसे important चीज है मेरे लिए कि मैं इस business में क्या earn करना चाहता हूं net profit मुनाफा till the time I am not getting profit I will not believe that my business is successful so I want hardcore profit for my business अब मैं आपको second question इसी से connected पूछता हूं यह profit आता कैफे है what is profit according to you एक दम layman language में मैं आपको बताऊ ना तो profit कुछ नहीं है it is nothing but sales minus total cost simple जितना आपने unit sale किया है और वो units sale करके revenue आया उसमें से जितने आपके total खर्चे हुए है वो minus कर दो जो बच गया वो है आपका मुनाफा जो बच गया that is your net profit am I right guys if yes then in that case समझ लो अपने को एक kickstart मिल गया है transfer pricing के लिए क्योंकि business से मैंने connect किया net profit profit से मैंने जोड़ा sales minus cost को अब यह जो sales है ना इसी में छुपा है आज का यह chapter transfer pricing तो कैसा sales कौनसा sales वो अब मैं आप लोगो दो मेड़ में बताने वाला हूँ क्योंकि sales में भी आना दो प्रकार होता है एक होता है internal sales एक होता है external sales external sales को फिलाल बाजू में रख दो आज बात होने वाली है internal sales की और internal sales से ही connected है यह पूरा chapter transfer pricing internal sales क्या होता है मैं हूँ ना मैं आपको सब बताऊंगा you don't have to worry so मैंने कहां से यह concept को start किया बेटा मैंने आप लोग को बोला कि यार कोई भी chapter अपना है ना end of the day connected है business के साथ ब्रैट पकोड़े की कसम किसके साथ connected है business के साथ connected है business अगर मैं कर रहा हूँ ना public business अगर मैं कर रहा हूँ ना public then in that case यार मेरा intention है कि मैं profit कमाऊ धेर सारा profit कमाऊ यानी मुनाफा कुनाफा नहीं मुनाफा बला रहे कि नहीं बहुत सारा मुनाफा कमाऊ अच्छा अगर मैं आपको बूच्छना हूँ what is net profit in a simple language बच्चों की language में मुझे बता दू क्या होगा net profit it is nothing but sales minus total cost in fact मैं आपको बोलता हूँ कि अगर कोई भी आप intermediate का CA का या CWA का ICWA का कोई भी book open करो intermediate का और उसका first chapter को लो introduction to cost management accounting वह आपको बोलेगा का ascertainment of selling price is one of their objective ascertainment of cost is their second objective yes एक chartered accountant का रोल है कामी है क्या objective ही है of CA CWA to ascertain to a certain selling price and cost कोई भी मैं आपको guarantee देखे वालता हूँ कोई भी inter ka book open करनो भले यह वो theory है तुम लोग ने ignore किया होगा आपने time पे but you can just refer it and and you'll realize that yes yeah indeed this is what happens objective अपना यह है बस इस ही इस ही sales का एक aspect है selling price see sales is what dependent on selling price and yes selling price को थोड़ा और जब मैं explore करता हूँ तो मेरे को मिलता है that this selling price is divided guys into two parts this selling price is divided guys into two parts एक होता है external selling price एक होता है external selling price and दूसरा है मेरा internal selling price यह external selling price तो आपको पता ही होगा यह basically मेरा market price है अगर मैं यह pen बना रहा हूँ और यह pen को market में बेचने को गया that is my external price that is my market price तो फिर अब आपके दिमाग में चल रहा है सर तो फिर यह internal selling price क्या है देवियो और सज्जनों भाईयो और उनकी भेनों यह internal selling price ही आपका transfer price है यह internal price ही आपका transfer price है सर कैसे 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 मतलब internal transfer होता क्या internal selling price होता क्या है सब बताओंगा बाबा सबर करो जरा सब बताओंगा don't worry तो कहां से business start हुआ था net profit से कैसे आता है net profit sales minus total cost फिलाल इस चार्टर में cost की बारे में बात नहीं कर रहे है selling price के बारे में बात कर रहे है which is divided into two parts external selling price internal selling price external selling price तो ठीक है but internal selling price is what we are going to discuss today and that internal selling price को ही ladies and gentlemen बोलते है transfer price अब आज आओ मेरे examples पर ठीक है ना मैं आप लोगों को एक बोलते हैं ना start दे दिया है style क्या है अपना we will always connect the start with the example तो अब मैं आ रहा हूं आप लोगों के साथ एक example लेके और उस example से पूरा आप लोग को concept of transfer pricing दिमाग में गुशा दूंगा in the next 10 minutes let's begin तो यार मैं तुम्हारे को यह समझाऊंगा एक example के थूँ एक्जामपल लेते हैं अपन लोग अपने फेवरेट एक ब्रैंड का इंडिया का फेवरेट ब्रैंग आमुल the taste of इंडिया अपन लोग सब लोग तो milk का एक इनका proper इतनों high level पे milk selling है इनका अब इनों ने milk के साथ साथ क्याना इसे और milk related products भी sell करना चालू कर दिया उधारन के तौर पे curd, buttermilk, paneer, ice cream इस सब milk से connected चीज़ हैं तो अब example के लिए मैं खाली दो डिविजन ले रहा हूं अजूम करो इनका एक milk division है और दूसरा इनका एक curd division है जिया दही दही किसका बनता है दो चीज़ों का एक milk का दूसरा दिमाग का okay sorry so can I say milk से अपन लोग बनाने वाले हैं कर तो यहां पे जैसा कि आप लोग देख सकते हुए देखो आमुल मिल्क आमुल मस्ती दही कर्ड सो बोट आफ देम बोट आफ देम आर पाट आफ आमुल सो अभी यहां पे मेरा एक्जांपल स्टार्ट होता है मिल्क डिविज़न obviously makes मिल्क बट को अगर करड बनाना है तो वह करड किससे बनता है मिल्क से बनता है so curd division will ask milk division to supply milk to the curd division to supply curd to the to supply milk to the curd division उसी curd division उसी milk से उसको process करके curd में convert करके market में sell करेगा बरावर है अब जब ये milk division transfer कर रहा है of milk जो जब ये transfer कर रहा है तो क्या ये free में transfer करेगा या कुछ पैसा लेगा right there has to be some consideration no कुछ ना कुछ तो consideration लेगा कि नहीं लेगा milk division curd division से even though दोनो है अमुल के ही बच्चे ठीक है ना है दोनो अमुल के ही बच्चे बच्चे बट फिर भी कुछ ना कुछ तो consideration will be taken from the curd division this consideration ladies and gentlemen is called as transfer price और अगर आप लोग note करोगे तो can I say ये जब milk division curd division का जो transfer है can I say वो internal transfer है कि main तो milk है main तो अमुल है अमुल का ही milk division है अमुल का ही curd division है जब इन दोनों में internally कुछ transfer हो रहा है जब इन दोनों में internally कुछ transfer हो रहा है that internal transfer is at a consideration and that consideration is called as transfer price जिसको अपन लोग बोल सकते हैं कि internally ही product को sell करने का जो प्राइज है internal selling price internal selling price समझ में आया और ये internal selling price ही तो आपका transfer price है यह ही तो आप लोगों को कब से बताने की मैं कोशिश कर रहा हूं public समझ में आया तो जब कोई भी division एक तो है भई market में sell करें दूसरा है जब वो अपने internal division को कोई भी product या services sell कर रहा है उस product या services के लिए वो जो consideration transfer division ट्रांसफरी division से जो consideration charge करने वाला है that is internal selling price also called as the name of the chapter transfer price क्या आप लोग को समझ में आ गया क्या होता है तो अभी मेरे यह example को मैं थोड़ा सा और technically redefine करूँ इसी example को मैं technically redefine करूँ तो can I say मैं या पर बोल सकता हूँ milk division can I say मेरा transfer division है कर्ड डिवीजन कैना से मेरा ट्रांसफरी डिवीजन है तो जब यह मिल्क डिवीजन अपने कर्ड डिवीजन को कुछ ना कुछ ट्रांसफर ओफ गुद्स एंड शर्विसेज करें बरावर है दप्राइस टू बी चार्ज़्ट the price to be charged from transferer to transferee is internal price बरावर है also called as why is that gentleman also called as transfer price also called as transfer price everybody clear सब लोग को समझ में आ गया ठीक है so क्या मैं बोल सकता हूँ price to be charged price charged between internal divisions is called as the transfer price और transferer division समझ में आ गया milk अपने केस में मिल इविजेन ट्रांसफरे डिविजेन जिसको मिल रहा है वह उसको लास्ट रीडिफाइन अगर मेरे को करना है तो मैं बोलूगा बॉस transfer price क्या है transfer price है transferer और transferee ये दो लोग है इन दोनों के बीच में जब किसी भी तरह का goods और services का transfer हो रहा है right price charged hello price charged between internal departments for internal transfer is called as transfer price everybody so I hope आपको समझ में आ गया होगा अब क्या होता है transfer pricing internal transfer of goods and services के लिए जो price charge करेगा transferer department transferring department से उस price को बलेंगे internal selling price और उसी का fundamental name है transfer price सर क्या ये direct tax के transfer price से कहीं पर भी connected है zero connection चलो आगे बढ़ते हैं अब अपन लोग लेते हैं कुछ examples अब अपन लेते हैं कुछ examples so what are going to be these examples example ही दिया था तुम लोगो खाली उसको लिख लेते हैं सिर्फ और example अपना जो transfer division है आमुल वाले example में और transfer ही है तुम लोग एक बार clear हो गए होना क्या है transfer क्या है transfer इसके लिए मैं लिख वार रहा हो गारे है अब सिर्फ और example अपना यह है बिग फोर्स है के पी एमजी का example के पी एमजी में बहुत सारे बतेरे बतेरे आज़ें बहुत सारे departments है अब इसमें ऐसा समझोगी दो department है जैसे की stat audit department income tax department stat audit department को income tax department की ज़रुवत तो क्या होगा stat audit department income tax department को बोलेगा यह KPMG income tax department please मेरे को थोड़ा तेरे से help चाहिए मेरे को तेरे total 25 hours चाहिए और मैं कोई सीज के बारे में consultation चाहिए income tax department KPMG का बोलेगा okay I will give you 25 hours and this will be the price stat audit is the transferee department KPMG income tax department is the transferer department तो यह transferer department यह transferee department transferer of services transferee of services समझे अब लेखते हैं यहाँ पर so transferer अपने आमुल वाले case में था milk division transferee था मेरा curd division फिर और एक exam इसी को मैं चलो continue करता हूं कर्ड डिवीजन और बटर मिल्क डिवीजन और एक exam लेता हूं मैं के पी एम जी टैक्स वाला डिवीजन ट्रांसफरर और के पी एम जी का ही स्टैट ओडिट डिवीजन ट्रांसफरी यार इतने एक्जम्पल चीए समझ में आ गया ना चलो अब समझ में तो आगे ट्रांसफर प्राइज क्या होता है समझ में तो आगया ट्रांसफर प्राइज क्या होता है अब क्यूं यह ट्रांसफर प्राइज के लिए पूरा एक चैप्टर बना है क्या इसके पीछे का हिस्ट्री है मैं तुम लोग को एक एक चीज प्रॉपर ली बताऊंगा और transfer price क्या है कैसे उसको calculate करना है and क्या इसके पीछे का logic है ये सारी चीजे अब मैं तुम लोगे दिमाग में set करने वाला हूँ so अब मैं तुम्हारे को बताने वाला हूँ history of transfer pricing तो इस history को मैंने दो part में divide किया गया है एक है मेरा pre 1995 एरा एंड दूसरा है मेरा post 1995 एरा सर क्यों ऐसा बतातों इंडिया में पहले के जो और्गेनाईजेशन से दे वर ओल सेंट्रलाइस्ट और्गेनाईजेशन मतलब एक टॉप लेवल पे एक में कंपनी का ओनर है उसके दो-तीन you can say managers है और वही managers काम करने पूरा जो भी manager को decision लेना है वो central top authority पे जो ओनर है उसके पास जाना है discuss करना है decision लेना है और फिर बाद में उसको implement कर देना है बात कतम वह जो मेरा manager है वो और कोई भी चीज़ के लिए responsible नहीं है he will get the direction from the top level जितना उसने manager जितना top level ने बोला है उतना काम करना है बस उस काम का आपको salary मिलेगा बात कतम बट पोस्ट 1995 में specially 1991 के बाद जब से यह liberalization privatization globalization globalization LPG आया है उसके बाद it has been seen that the expansion of companies has taken to a next level क्योंकि क्या हुआ कि बाहर से भी बहुत सारी companies इंडिया में आना चाले हो गई तो इंडियन companies को competitive होना पड़ा प्लस इंडिया consumption इंडिया में काफी बढ़ गया population काफी सारा इंडिया में अच्छे एक level पे था so at that point in time it was realized that यार expand करेंगे तो company को अच्छा कासा मुनाफा profit हो सकता है so इस expansion के लिए ध्यान से सुनना मेरे बात को expansion के लिए public ने बोला कि यार centralized organization structure रखेंगे यानि एक ही बंदा top पे और हो ही सारे decision लेगा then in that case expansion नहीं हो पाएगा and that is where decentralization started to happen इसके लिए मैंने आप लोग को पहले chapter number 9 करवा दिया है जापे मैंने आपको बताया है कि क्यों decentralize करना पड़ता है आपको ताकि आप फटा-फट expand कर पाए एगर एक ही आदमी रहेगा top पे तो फटा-फट expansion नहीं कर पाएगा तो अपने क्या चालू किया decentralization अब जैसे मैंने decentralization on expansion चालू किया what started to happen is कि जब मैं किसी को अपना पूरा जो बिजनस है वो decentralized है अपने एक particular division है वो decentralized करके दे रहा हूँ तो I also give him the authority and responsibility to take decisions for example Mukash भाई ने अगर अपने entities को divisions को decentralized किया है और बोला है Reliance G.O. अनन्त अंबानी के पास Reliance Industries Limited अनन्त अंबानी के पास Reliance Retail Venture इशां अंबानी के पास तो वहाँ पे उन्होंने delegation करते वक्त responsibility और authority भी transfer किया है that is the core essence of decentralization अब जब आप decentralized कर रहे हैं अपने divisions में कुछ भी तो at that point in time आप कुछ targets देते हैं उनको और आप उनको बोलते हो कि भाई देखो आपको salary तो मिले गई बट अगर आपने अच्छा perform किया आपके division ने overall अच्छा perform किया तो salary के साथ we will also give you bonus तो now your bonus is dependent on your particular divisions profit इससे होता क्या है the division will try to earn maximum profit अगर division maximum profit earn करने का try करेगा तो आप लोग समझो consolidated level पे company को तो फाइदा ही होगा company को तो बलते है ना पाच्छों लिया कि company को तो फाइदा ही हो रहा है क्यों क्योंकि divisions will now try to maximize their profitability why will they try to maximize their profitability क्योंकि उनको बता है कि वो चितना ज्यादा profit earn करेंगे company उतना ही उनको पैसा के उतना ही उनको bonus profit देगी and जैसे ही वो profit earn करेगी company जैसे ही company वो profit earn करेगी it will be passed on to the divisions division is happy क्यों क्योंकि उनको bonus मिल रहा है based on the profitability of their division company is happy because हर एक division profit कमाने की extra कोशिश कर रहा है तो overall company level पे फाइदा है and that win-win situation was developed after 1995 तो 1995 के बाद जब internal divisions में transfer होने लगा तो हुआ क्या जो transfer division है वो try करने लगा कि मैं maximum selling price रखूँ जो internal transfer ही division है वो try करने लगा कि मैं minimum से minimum करचा करूँ तो cost एकदम कम रखने की कोशिश करूँ and that is where a common pricing which is making both the divisions happy एक win-win situation create करें दोनों के लिए वो create करना बहुत ज़रूरी था and that's where role of a chartered accountant was increased 1995 के पहले कोई बहुत जादा transfer pricing use ही नहीं होता था क्यूंकि 1995 के पहले तो एक division दूसरे division को at cost ही transfer करता था क्यूंकि वो division बोलता था कि मेरेको क्या फरक पड़ रहा है चोड़ना मैं cost पे transfer कर दे तो मेरेको कौन सा ये division को profit कमा के कुछ मिलने वाला है मेरेको end of the day जो salary ही मिलेगा जो transfer ही division है वो भी बोलता है ठीक है मेरेको cost में मिल गया I am happy मेरेको भी salary मिलने वाला है मेरेको कौन सा ये division का कम cost लाके मेरेको profit लाके कोई फाइदा होने वाला है but 1995 के बाद तो ऐसा नहीं है 1995 के बाद तो चीज़े change होने लगे this division is trying to earn maximum profit so internal transfer होगा तो उस पे भी they are trying to earn maximum selling price this division is also trying to earn maximum profit तो they are also trying के जितना कम में cost रखुँगा उतना मेरेको फाइदा होगा overall उतना मेरेको फाइदा होगा ओटना मेरेको फाइदा होगा ओटना मेरेको फाइदा होगा this you know increase होगा and this combination hello this combination led to the development of the concept called as internal pricing between the departments called as transfer price called as transfer price and फिर बस यह कहानी और next level पे ले गई और अब मैं तुम लोग को यही चीज़ सिखाने वाला हूँ क्या समझ में आया तुम लोग को क्या logic था यह chapter introduce करने का because now all divisions are profit centers they are responsible for their profits इशामबानी इस्पॉंसिबल पर रिलाइंस रीटेल वेंचर्स प्रॉफिट इस प्रॉफिट सेंटर तो प्रॉफिट सेंटर हुआ तो आप ट्राहे करोगे कि बॉस अभी for example टाटा मोट टाटा संस है टाटा संस एकदम में कंपनी है होल्डिंग कंपनी है उसका ही फिर सब्सीडियर निकला है क्या टाटा मोटर्स टाटा स्टील टाटा पावर टाटा केमिकल्स टीस टाटा कंसल्टंसी सर्विसेज उसमें जब टाटा मोटर को स्टील चाहिए तो टाटा स्टील टो जब यह टाटा स्टील ट्रांसफर करता है इट बस इस काम के लिए उनको चाहिए एक चाटड का नॉलेज and that's where we people will step in और अपन समझेंगे चीजों को और एक ऐसा ट्रांसफर प्राइस रखने की कोशिश करेंगे जिससे कोलते है ना साब भी मर जाया और लाटी भी न टूटे दोनों डिविजिएंस के लिए एक विन-विन सिचुएशन हो जाए एक निगोसिएट विन-विन यह इसके बीचे का लॉजिक तो मैं तो बोलता हूं प्री-1995 एरा में चैना ऐसे डिविजन वर वेसिकली कॉस्ट सेंट्रिक डिविजन यार ऐस सच डिविजन वर कोस्ट सेंट्रिक डिविजन बट पोस्ट已 1995 क्या हुआ यह सारे डिविजन वो गए प्रॉफिट सेंट्रिक क्योंकि अब नेरा सेंट्रलाइजेशन से डिसेंट्रलाइस्ट लेवल पे बात हो रही है centralized level से अब अपन आ गए हैं decentralized level पे are we understanding so पहले क्या था centralized system of organization where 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 decision making hello where decision making किसके पास था at top authority decision making at top level so उससे होता क्या था उससे problem क्या हुआ यह हुआ कि यह की internal transfer at cost so no limited scope of CA internal transfer at cost ही हो रहा है तो CA क्या करेगा तो limited scope of chartered accountant of chartered accountant but post 1995 कहानी बदली कहानी बदली और post 1995 क्या हुआ आओ देखते हैं post 1995 as I told you कहानी बदली और अब decentralization हो रहा है ठीक है पहले क्या होता था पहले के time पे can I say centralized level of organization था because centralized level of organization था salary क्या थी fixed salary salary क्या थी fixed salary क्यों क्यूंकि everything was cost centric but समय बदला चीजे बदली time बदला अब क्या हो गया है private level पे चीजे आ गई है चीजे decentralized और profit centric हो गई है और इसकी वज़े से अब division को क्या मिलता है आपको salary तो मिलने ही वाला है उसी के साथ साथ now you are also wanting for profit you are also wanting for bonus और इसी के लिए अब मैं क्या करूंगा current scenario में transfer will be at hello transfer will be at correct a proper selling price called as the transfer price so this is how the things change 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 और आज के हिसाब से अगर मैं लिखता हूँ today's current scenario तो क्या है today's current scenario बहुत clear है गाईज today's current scenario is clear that a limited समझा अपन लोग इसको लेते हैं a limited और इसको लेते हैं b limited तो हमारी जो company है a limited वो अगर centralized है आज की तारिक में तो फिर हमारे को कोई चार्टेड की जरूत नहीं है और internal transfer is at cost है बट आज की तारिक में क्या centralized level of organization चलता है no way hardly now is the world of b limiteds which is decentralized profit centric approach decentralized decentralized profit centric approach जहां पे internal transfer at tp which is transfer price समझें तो अगर तयार हो आप तो example में दूंगा अब next level वाला ठीक न सेंट्रलाइस का तो क्या ही example एक चोटा से example दूंगा बात खतम हो जाएगा में मैं example देने वाला हूँ आपको decentralized level of organization का and यह जब decentralized level of organization का मैं example दूंगा न you will feel that okay we have arrived to understand the concept of transfer pricing आओ अब मैं आप लोगों को देने वाला हूँ एक example relating to Centralized organization किसका कंपनी का नाम है आमुल कंपनी का नाम है आमुल तो समझो आमुल अगर एक centralized organization और उसके तीन division है ठीक है milk division कर्ड division buttermilk division and यह है आपके particulars ठीक है ठीक है now there is a production capacity say of 1 lakh liters of milk ठीक है कर्ड डिपार्टमेंट में मिल्क डिपार्टमेंट को कॉल किया और बोला यह सुनना मेरे को मिल्क चाहिए तो मिल्क डिपार्टमेंट will transfer it to the कर्ड डिविजन कर्ड डिपार्टमेंट सम्झो 20,000 liters ट्रांसफर किया कितने पे नव यहर बिकॉस इस अ centralized level of organization transfer is at cost transfer is at cost दूसरा अगर कर्ड डिपार्टमेंट ने बटर मिल्क डिपार्टमेंट को ट्रांसफर किया ठीक है then यहां पे say 10,000 liters of कर्ड ट्रांसफर हुआ then also because it is a centralized level of organization क्या होने वाला है transfer is at cost transfer is at cost so I think एकदम easy है यह centralized organization तो अभी होती भी नहीं है तो अपने को यह कुछ इसमें इतना दिमाग लगाने का भी नहीं है main game किदर आता है अब जो अपन लोग example करने वाले हैं अब जो अपन example करने वाले हैं that is going to be on a centralized plus profit centric approach centralized plus profit centric मेरा अगर firm होगा then क्या होना है मेरा situation is now what we are going to start इधर तक सब कुछ clear है एक बार काली तुम लोग ने अगर लिखा होगा अपने book में तो पने गुमा लो मतलब just flip the pages नहीं लिखा है तो मेरा एक बार देख लो यह तुम लोग के पास notes तो uploaded हो गई notes में एक बार तुम लोग flip कर लो so that everything is set in your head till now दो minute pause कर लो take deep breaths and now we are going to start with the example related to profit center जहां पे अपने को apply करना है concept of transfer pricing yes are you ready so अब अपना एक profit centric division है यहां पे अपन अप्लाइ करेंगे क्या apply concept of TP जिसको अपन बोलते हैं transfer price जिसको अपन बोलते हैं transfer price और इस transfer price को तीन पार्ट में डिवाइड करूंगा क्योंकि इसके अलावा और कोई situation possible नहीं transfer pricing के लिए there are going to be only three situations यह three situations को अगर आप लोग ने बराबर से समझ लिया तो समझ लो transfer pricing का क्रक्स समझ लिया पहला situation है पहला situation है full or spare sorry full spare यह जिसको अपन बोलते हैं full idle capacity this is my first situation second situation है second situation है part spare part occupied capacity and the third situation is yes the third situation is fully occupied capacity fully occupied capacity यह तीन situation के अलावा और चौता कोई situation आही नहीं सकता तो यह तीनों situation अगर अपन लोग ने बराबर से कर लिए तो समझ लोग अपन लोग ने transfer pricing properly कर लिए चलो let's start guys करेंगे अपन लोग सब लोग यह system को start एक बार लिख लो यह अगर अभी तक कुछ नहीं लिखा है ठीक है but at least यह तो अभी लिखी ले because अभी एक-एक situation को मैं pick up करने वाला हूं as usual situation में मिलाओंगा मैं अपने example का तड़का और फिर वह example से मैं connect करूंगा concept पे and एक दम मस्त में तुम लोग को दिमाग में set हो जाएगा ठीक है तो चालू करते हैं सबसे फस्ट एक्जांपल के साथ everybody full spare full idle capacity चाल स्टार्ट करेंगे अब आपन लोग सबसे पहले केस के साथ and that is full spare capacity so first case one spare का मतलब समझते हैं ना idle खाली पढ़ा रहे हैं फुल spare जिसको बोलते हैं idle capacity ठीक है चॉप पहला है मेरा आमूल मिल्क डिवीजन पहला है मेरा आमूल मिल्क डिवीजन दीक है वो मेरा ट्रांसफरर है और अमूल कर्ड डिवीजन मेरा ट्रांसफर रही है लिख देते हैं अपन लोग उस चीज़ को भी यहां पर या टेंचन नहीं चीए तो यह मेरा ट्रांसफरर है बस एकदम ध्यान से आप लिए एक्जांपल को सुनना है एकदम सिस्टमाइटिकली चीज़े समझ जाएंगी तो ना सबसे पहले आपको बता देतों मिल्क डिवीजन के बारे में तो मिल्क ली-टर्स ओफ-क तीक न यह इसका प्रोड总 का पैस्टीर म्लक सकता है इसका इसका मार्केट में एक्स्टर्नल मीमान इसके मार्केट में इसके उपन बोलते हैं मार्केट अिमान इज एट्टी ताूजे-ट्याउजन लीट actively is 80,000 liters, आप मुझे बताओ without any guesses एक second के अंदर, कि अगर मेरे, मैं milk division का owner, मेरा production capacity है 1 lakh liters, और मेरा external demand, external demand मतलब बाहर market में कितना liters का milk मैं sell कर सकता हूँ, कितना demand है, that is 80,000 liters, तो मेरे पास pair कितना बचा, या जिसको मैं बोलूँगा, मेरे पास idle capacity कितना बचा, बोलो बो टेल टेल, yes, absolutely correct sir, 20,000 liters so, अगर मैं इधर लिखना चाहूँ तो spare slash idle capacity is 20,000 liters, am I right so, 1 lakh में से 80,000 गया, can I say 20,000 liters मेरे पास बचा, the answer is yes, ये एक मेरा preliminary information है, जो मैंने तुम्हारे को दे दिया है, ये मेरा एक preliminary information है, जो मैंने तुम्हारे को दे दिया है अब बात आगती है, transfery division के पास transfery division का अभी call आया मिरको, किसको, milk division को सुनो ध्यान से, transfery division का call आया, transferred milk division को, और बोला कि सुनो सुनो milk division सुनो milk division मिलको एना 20,000 liters of milk चाहिए तो अभी call आया के milk division को curd division ने call किया milk division को और call करके बोला क्या बोला milk division को अब आपको बताना है required as a chartered accountant अपने को बताना है minimum transfer price and maximum transfer price minimum transfer price and maximum transfer price यह अब अपने को उनको बताना है एक additional information आपको मैं दे दू that market price market price of this milk is rupees 100 per liter is rupees 100 per liter and variable cost variable cost is rupees 80 per liter of this milk division ठीक है तो यह अपने को information additional information अच्छा कासा available है are we clear everybody so milk division कर division पूरा systematically milk division ने कर division को 20,000 liters transfer करना है as a chartered accountant we should know what is the minimum transfer price we should know what is the maximum transfer price तो CA के मताबिक chartered accountant के लिए क्या रोल है भी अपना टू कैल्क्यूलेट अलो टू कैल्क्यूलेट रेंज जी यहां टू कैल्क्यूलेट रेंज आफ ट्रांस्फर प्राइस पॉर इंटर्नल ट्रांस्फर फॉर इंटर्नल ट्रांस्फर यह अपने को कैल्क्यूलेट करके देना है ओके चल्ट टन सो यहां पे दो चीज़े आ जाएंगी एक एक मिनिम्म्म ट्रांस्फर प्राइस दूस्रा मैक्सिम्म ट्रांस्फर प्राइस यह अब अपने को उनको बताना है ठीक है अचा मिनिम्मम ट्रांस्फर प्राइस यह अब अपना पुरा सिस्टं है फट ख़्टी है एक्जाम्पल लिख लो and then we will start solving it together, come on everybody झाल झाल अब मेरे को है ना आप लोगों का लॉजिक्स एकदम ओपन चीए प्यॉर प्यॉर लॉजिक्स के उपर मैं तुम लोगों को ये डिराइव करके बताऊंगा कैसे कैल्कुलेट करते हैं मिनिमम ट्रांस्फर प्राइज लॉजिकली सोचू आप ट्रांस्फर डिविजन हो मिल्क डिपार्टमेंट के ठीक है आपको मिनिममम ट्रांस्फर प्राइज कितना चाहिए मतला मिनिममम आपको कितना चाहिए याप पर आप बोलोगे यार देखो मैं 80,000 यूनिट्स मार्केट में बेचता हूँ 20,000 यूनिट्स मेरा वैसे भी स्पैर पड़ा है आइडल पड़ा है मैं तो उसको कहीं पर यूजी नहीं कर रहा हूँ अगर मेरको इंटर्नल डिविजन से कॉल नहीं आएगा तो मैं ये 20,000 बनाऊंगा भी नहीं क्योंकि मेरे लिए तो ये स्पैर कैपैसिटी है तो अब मिनिमम मेरे को कितना चाहिए यहाँ पर कैना इससे मेरे को variable cost recover करवा के दे दो क्योंकि अगर ये 20,000 यूनिट्स के लिए मैं specially आप लोगों के लिए milk बनाऊंगा तो वो milk बनाने का मेरा cost 80 रुपीज तो उतना मेरे को खाली recover करके दे दो do you agree with me तो कैना इससे यहाँ पर जो हमारा minimum transfer price है basically वो transfer department decide करता है और बोलता है minimum मेरे को कितना चाहिए यहाँ पर वो इस situation में बोल रहा है यहाँ पर मेरे को minimum आप मेरा variable cost recover करवा के दे दो करके मेरे को मेरा minimum variable cost recover करवा के दे दो so can I say it will be recovery of variable cost यार variable cost recovery of मेरे को minimum मैं नहीं बोल रहा हूँ यही price होगे अपना final minimum मेरे को इतना recover करके चाहिए question में क्या बूचा है देखो जड़ा वो अपने को खाली फिलाल minimum transfer price बोल रहा है minimum मेरे को इतना चाहिए यही चाहिए तो कैना इसे यहां पर transfer price minimum level पर अगर मैं देखूँ तो variable cost which is nothing but 80 per liter तो 80 हो जाएगा अगर मेरे को तुमारे future reference के लिए के explanation के तौर पर अगर रखना है इसको तो कैना इससे पॉर मी दो मिनिममम ट्रांसफर प्राइस विल भी क्या हो जाएगा यह मिनिममम ट्रांसफर प्राइस can I say it is the hello it is the it is the minimum recovery it is the minimum recovery to be done by the transferor division can I say from the transferi division बस इतना minimum recovery अपने को चाहिए चाहिए such that भाई ऐसा minimum recovery करेंगे such that from the transferi division there is no loss to transferor division there is no loss to transferor division समझ में आगे आप लोगों एकदम स्मूथ था इसी था ठीक है ऐसा प्राइस रखो यार के pension ना रहे transferor division अच्छा maximum आप मुझे बताओ maximum transferor कितना चार्ज कर सकता है या for that matter maximum transferi देखके क्या बोलेगा maximum कितना देगा हूँ तो transfer ही बोलेगा boss तेरा market price रुपीज हंड्रेड रुपीज हंड्रेड रुपीज हंड्रेड रुपीज से दादा तो तू चार्ज करना ही बत कुछ भी हो जाए मैं मार्केट से 100 रुपए ले रहा हूँ तो तेरे से 100 रुपए से जाधा क्यों लूँ बराबर है तो मैं तेरे से 100 रुपीज से जाधा नहीं लूँगा तो maximum transfer रुपीज कितना है मार्केट प्राइस हंड्रेड रुपीज मैंने बोल रहा हूं यही ट्रांस्पर प्राइस है पहले अपनों ग्रेंज निकालना तो सीखे फिर एग्जैक निकालना भी सीखेंगे या टेंचन क्यों लेते हो समझ रहो सो अब मेरा मैक्सिमुम ट्रांस्फ प्राइस को डिफाइन करना है तो मैं लिखूंगा मैक्सिमुम ट्रांस्फर प्राइस इस एक्वल टू मैक्सिमुम ट्रांस्फर प्राइस इस था मैक्सिमुम रिकवरी रॉम ट्रांस्फर टू ट्रांस्फरी रॉम ट्रांस्फरर टू ट्रांस्फरी समझ में आ रहा है आप लोगों को everybody अब एक खाली जंडरल एक बात बता रहेता हूं आप यह तो अपने को एकदम प्रॉपरली समझ में आ गया कि बही कब ट्रांस्फरर कब ट्रांस्फरी रॉम कितना चार्च करेंगा clear अपने के एकदम इस जन्रल बात है कि यूशलह है जो मिनिममठ्र ट्रांस्फर प्राइज ए ना वो ट्रांस्फरर के नेक्स लेक्चर तक और थोड़ा क्लारेटी आएगा इसको और एक्स्ट्रोर करेंगे आगे चलो अभी मैं क्या बोल रहा हूं फस्ट एक्जांपल एक्दम क्लियर है इस एक्जांपल से अपने को क्या सीखने को लिए कि यार अगर कोई डिवीजन जिसके पास फुल स्पेर कपैसिटी अगर तुम लोग ने नोट किया होगा तो इसके पास 20,000 स्पेर कपैसिटी है और उधर उसको 20,000 यूनिट शीचिए कैना इससे फुल स्पेर कपैसिटी था जब फुल स्पेर कपैसिटी था तो minimum transfer price हम लोग रखा variable cost और maximum हम लोग ने रखा market price बस यही आपका learning है from the first case study वो ही बस यहाँ पे आप लोग को represent करना है तो learnings क्या है learnings? learnings है case one क्या है case one full spare slash idle capacity तो full idle capacity हुआ तो अब इसमें दो बाते हो सकती हैं क्या है वो दो बाते बोलो एक minimum transfer price दूसरा maximum transfer price minimum transfer price क्या है? it is recovery of variable cost पर जो अपने case में था रूपीज 80 पर लीटर दूसरा क्या है? max transfer price max transfer price क्या है? market price which is रूपीज 100 पर 40 पर इदर तक चलते हैं आपर लोग situation 2 के उपर तो मैं इदर लिख लेता हूँ heading case 2 case 2 बोलता है part spare part occupied must है मजा आएगा ये करने में part spare जिसको अपन idle बोलते हैं and part occupied capacity चलते हैं same example पहले दूँगा और फिर बाद में example को take forward आपनलोग करेंगे don't worry so पहला है मेरा milk division दूसरा है मेरा curd division milk division क्या बोलता है क्या है मेरा production capacity बेटा 1 lakh liters इसमें से external demand कितने का है external demand है for 90,000 liters इसमें से मेरे पास spare capacity कितना हुआ immediately आपको पता चल जाएगा question देगा आपको question आपको बताएगा कितना production capacity है question आपको ये भी देगा कि एक्स्टरनल डिमान कितना है immediately आपको पता चल जाएगा correct 10,000 liters is your spare capacity अब जो additional चीज़े है selling price per liter rupees 100 and variable cost per liter rupees 80 okay समझ गए इतना कोई tension की बात नहीं है आगे अब curd division जाएगा milk division के पास ये जो है internal demand generate करेगा कितने units का internal demand generate करेगा curd division बोलता है मेरे को तो अभी भी 20,000 liters of milk ही चाहिए अब कहानी में twist आने वाला है बेटा अभी भी मेरे को तो 20,000 liters का ही milk चाहिए अब इस में से अपन बोलेंगे भाई देख 10,000 liters तो उसके पास spare पड़ा है वो ये वाला 10,000 liters तिरको दे देगा उसके पास उतना तो idle या spare है game किस चीज़ का होगा correct बाकी का जो 10,000 liters है ना वो occupied capacity है यानि वो अगर 10,000 तो चलो जो spare वाला है वो तो court division को दे दिया करके बट अगर और additional 10,000 देना है अपने को spare वाले को तो हलो मेरे को sacrifice करना पड़ेगा बाहर का मेरा जो demand है और वो sacrifice करके मेरे को court division को देना पड़ेगा बराबर है अब मैं हूँ एक profit center division अगर मैं बाहर का मेरा कोई demand sacrifice कर रहा हूं तो मैं वो sacrifice करके मेरे internal division को देने को ready हूँ कोई problem नहीं है मैं internal division को दूँगा बट उसको मैं क्या बोलूँगा भाई यह जो 10,000 liters है जो मैं sacrifice करके दे रहा हूँ उसके लिए मेरे को जो market से मिलता है उतना तू दे दे मैं profit centric division हूँ end of the day यह 10,000 liters मेरे वैसे भी खाली बड़ा था तो वह जो खाली बड़ा था उसके लिए तेरसे खाली variable cost रिकार किया बट जो बार का 10,000 मैं sacrifice करके दे रहा हूँ उसका तो मेरे को पूरा पैसा चाहिए ना यार मैं भी इदर यार मेरा टीम लेके बैठाओ मेरा डिविजन लेके बैठाओ वो लोग को भी bonus चाहिए यार सबसाद रहे ना आप लोग यार एकदा मतब काईदे की बाद धन्दा लेके बैठाए बड़ा जान कहते थी किया के रंदे से बड़ लेंगे 10,000 जो आपके पास spare है उसके लिए अपन variable cost ले लेंगे कोई problem नहीं है बस इसी explanation को थोड़ा सा मैं आप लोगों को भी confidence आ जाएगा आप लोगों को भी confidence आ जाएगा तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ minimum TP minimum transfer price मैं बोलता हूँ के boss internal demand है मेरा 20,000 units का internal demand है मेरा 20,000 units का इस 20,000 units में से इस 20,000 units में से मेरे पास कुछ spare है जिसको आपन बोल सकते है आइडल और कुछ occupied है जो मेरे पास spare पड़ा है ना 10,000 liters वो तो मैं चलो आपको variable cost पे दे सकता हूँ वो तो चलो मैं आपको variable cost पे दे सकता हूँ which is rupees 80 per liter तो कितना हुआ चलो उसके लिए मैंने आपसे लिया rupees 8 lakh अपन याद रखना minimum transfer price मैं minimum इसके ओपर 80 रुपीस तो चाहिए बट जो occupied है ना बॉस वो मैं sacrifice कर रहा हूँ मेरी external demand को so I am sacrificing my external demand I am sacrificing my external demand तो यह आजाएगा at the rate market price which is rupees 100 per liter so 10 जो यह 10,000 liters है मेरा वो मेरा जाएगा at the rate 100 per liter पे वो जाएगा मेरा 10,000 liters 100 per liter के हिसाब से FRQ for a simple reason that yes यहाँ पे मैं sacrifice कर रहा हूँ तो टोटल मैं बोलूँगा division y को सुन भाई 18,000,000 रुपे दे अच्छा वो बोलेगा 18,000,000 कितने liters के लिए so यहाँ पे अपन लोग calculate कर लेंगे minimum transfer price we will say 18,000,000 divided by 20,000 liters equal to rupees 90 per liter क्या पात है समझा logically कोई doubt I hope ना हो पो तो मुझे पूछ ले ना लग से बता दूंगा don't have to worry at all वाउ क्या learning मिला अपने को यहाँ से यार लिखके बताना है वाई ऐसे नहीं चोड़ेंगे क्या learning मिला है आपको that was minimum transfer price that was minimum transfer price कितना होगा कौन से situation में part spare part occupy ठीक है यह situation में पार्ट स्पेर पार्ट ओक्यूपाइड situation में क्या होगा आपन बोलेंगे जो spare units है वो at the rate variable cost वो at the rate variable cost में गया ना तो वो at the rate variable cost पर unit में प्लस जो occupied units है जो occupied units है वो at the rate market price पर unit पे जाएंगे total मिला के क्या हो जाएगा total number of units to be transferred total number of units to be transferred and that becomes your average you can say minimum transfer price minimum transfer price अच्छा everybody समझ में आया क्या डण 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 अब आजाओ maximum के उपर एक सेकंड में तुम लोग कैलकुलेट कर लोगे maximum कितना लेंगे अपन correct maximum तो जो last time लिया था उतना ही 100 रुपे के उपर तो नहीं देंगे कुछ भी हो जाए अभी देखो अपना काम है न अभी 90 पर लिटर में हो गया तो भी एक तो win-win situation ही है transferor को भी जितना पैसा चीए था उतना मिल गया हो खुश है transferi भी खुश है कि भाई चलो सौक के जगे 90 रुपीज में तो मिला पर लिटर maximum कितना चार्ज करेंगे तो यह minimum और maximum का range निकाल रहा है इस बीच में यह लोग negotiate करेंगे transferor बोलेगा 90 तो चाहिए ही चाहिए transferi बोलेगा 100 से जादा तो दूंगा ही नहीं अब सपोज 95 का price decide किया सपोज example तो 95 का price decide किया ना तो transferor is very happy उसको 5 रुपया पर लिटर extra मिल या transfer is very happy उसको पाच रुपया पर लिटर का discount मिल या market से दोनों भी खुश यही तो काम है या chartered accounting का सब को खुश रखने का boss समझ में आ गया guys सो अपन minimum और maximum transfer price calculate करके दे देंगे management को अब फिर बाद में management के ओपर है वो लोग क्या price decide करते हैं and that's how they will negotiate समझ रहे अपन done so अगर अब मैं यहां पे बेटा जी अब मैं अगर यहां पे आप लोग को लिखवाता हूं maximum transfer price तो it is what तो अपन वलेंगे transfer price is nothing but market price या जो भी मेरा external selling price है जो भी मेरा external selling price है equal to rupees 100 per liter equal to rupees 100 per liter done clear and अब अपन लोग चल रहे है केस 3 पे केस 3 बोलता है क्या क्या बच्चा है याद करो fully spare done part spare part occupied done correct now is fully occupied third case है fully occupied या जिसको अपन बोलता है zero spare zero spare यहां पे देखो क्या position है मेरा एक है milk दूसरा है कर पोजीशन तो अपन लोग सेमी रखने वाले या production capacity यही production capacity यही external demand आओ कॉपी कर लेते हैं अब मेरे पास इस situation में क्या spare capacity बच्चा जी रोओ सेलिंग प्राइज मार्केट प्राइज अभी भी है हंड्रेड का वेरियेबल कॉस्ट अभी भी है एटी का अच्छा करड डिपार्टमेंट का क्या सीन है एस यूज्वल कॉल आएगा और बहुलेगा हलो इंद्ध पार्टमेंट जरा दूद चाहिए था कितना दूद चाहिए तुएंटी थाउजन लीटर ओहो ओहो अब मिल्क डिपार्टमेंट बोलेगा यार सॉरी यार देख मेरे पास पैर कापैसिटी नहीं है कर डिपार्टमेंट लगे अपन दोनों तो भाई-भाई है यार अपने तो माता पिता मिल अमुल आमुल तो मेरे को यार कॉस्ट में दे प्रकेट में विक रहा है जा कैसे सपने को देने के लिए ऐडी हू बहर जितने में भिक रहा है। तूभी मुझे के एडिए focus बढूत । क्योंकि मैं profit center हूँ और मैं पूरा का पूरा sacrifice करके तेरे को दे रहा हूँ यार मुझे भी तो जवाब देना है अपने जो बाकी के employees है मेरे division के याद समझ ना तू तो समझ सकते हैं तू भी profit center है and in this situation जहां पर fully occupied zero spare है yes it is going to be a case of market price will be the minimum transfer price समझ में आगया आप लिखते हैं so range of transfer price तुम लोग कुदी समझ गए होगे ना भी तो क्या answer आने वाला है so smart so see यह अपर लोग easily कर पाए क्योंकि example अपने पांस ready था example को अपन लोग connect किया example को समझ गया आप things become very manageable kashmiya this so minimum transfer price or maximum transfer price the transferor division is fully occupied the transferor division is right down is fully occupied right the transfer to internal division the transfer to internal division is totally going to be क्या पुरा का पुरा पैसा चीए समझ गयो ना it's totally going to be out of occupied units out of occupied units that is it is going to be a full sacrifice that is full to full sacrifice समझे गया and कभी भी याद रखना that in case अगर full कोई भी sacrifice हो रहा है ना तो वो market price पे ही जाएगा so यह भी चीज में लिखवा देता हूं and in case of sacrifice the transfer will always be at market price जी हां गाइस market price आप लोग समझ गये clear है so इसका range क्या आएगा बोलो बोलो चल चल केस त्रीका अपन लोगने सब बाते तो लिख ली बट इसका range तो लिखे इस case में अपन बोलेंगे यार तेरा तो minimum transfer price हलो तेरा तो minimum transfer price भी market price है which is rupees 100 per liter क्यों क्योंकि पूरा का पूरा sacrifice कर रहा हूं मैं तेरे लिए external divine पूरा तेर को दे रहा हूं उत्रा मेरे को चाहिए मैं profit center simple बात भाई-भाई है अपन बट देख साथ रहा है ना and maximum transfer price at the rate market चल्ड डन ओगई डन है तो अगर मेरे को case 3 का learnings लिखना है मैं लिखता हूं यहां पर case 3 का learnings तो मुझे बोलो क्या हो जाएगा case 3 fully occupied अगर है तो फे minimum TP maximum TP दोनों भी market price दोनों भी market price समझ गए साथ एकदम अच्छी तरह से समझ गए no tension whatsoever ठीक है चल्ड सो क्या क्या सीखा आज अपन लोग ने ठीक है वह अपन लोग एक बार quickly summarize कर लेते विड़ा आज ओ company अगर decentralized है company अगर decentralized है या जिसको अपन बोलते हैं profit center है and it wants a internal transfer मतलब अगर internal transfer कुछ कर रहा है तो जो transfer का price होगा उसको प्यार से कहते ही है transfer price आज अपन ने तीन case सीखें जिसमें case one था मेरा fully spare या जिसको अपन लोग idle बोल सकते हैं यह था मेरा fully spare जिसको मैं idle capacity भी बोल सकता हूँ इसमें मैंने देखा मेरा range of transfer price क्या रहे वह होगा इसमें मेरा range of transfer price क्या होगा बोलो सबसे पहले minimum transfer price दूसरा maximum transfer price minimum transfer price कितना होगा recovery of variable cost बरावर है maximum कितना market price से जादा तो नहीं देंगे सर तो range हो गया recovery of variable cost to market price to market price फिर मैं आया case two के उपर case two क्या बोलता है public case two क्या बोलता है part spare part occupied बरावर है yes sir case two बोलता है part spare part occupied अब इस situation में पहले सबसे अच्छा वाला जो working है वो है मेरा minimum transfer price का minimum transfer price क्या बोलता है minimum transfer price क्या बोलता है that आपका जो spare units आपका जो spare units है that will be at variable cost चलो भाई भाई variable cost पे देता हूं spare units बट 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 जो आपका occupied units है ना बेटा जो आपका occupied units है ना बेटा वो तो market price पे जाएगा ना बरा बरे all of that divided by total units to be transferred internally total units to be transferred internally any doubts anybody और max transfer price तो अपने को पता ही है भाई market price से ज्यादा तुम क्या ही लोगे क्या ही लोगे फिर finally आता है मेरा case 3 case 3 बोलता है कि अगर fully occupied यह ना बेस सेटर है मतब यह जो मैं तुम लोगो example दे रहा हूं ना कई बार institute ऐसे question के ओपर भी question बूच लेता है यह अपने लिए एक दाओं base example के जैसा है ना fully occupied अगर हुआ तो minimum transfer price and maximum transfer price minimum transfer price क्या होगा at the rate market price at the rate market price चलो done done on that note guys कि दिमाग कह रहा है और continue करना है दिल कह रहा है बस कर वह बस कर अभी तक इतना अच्छा समझ गया है सबको और इससे जादा एक की साथ burden करतेगा तो जो समझा है वह भी भाहर ना निकल जाए तो हमेशा दिल की सुनो तो दिल की सुनेंगे आज and we will say hasta la vista for today अगले session में कुछ और examples कुछ और level में बढ़ाऊंगा and we will get it done ठीक है चलो take care keep smiling thank you so much bye-bye